सब्सक्राइब करें मारे विनोत की रसोई चैनल को बेल आइकन को जुरूर दबाएं जिससे हमारी लेटस्ट वीडियो आप तक असानी से पहुश सकें नमस्कार विनोत की रसोई में आपका स्वागत है तो इस समय गर्मियों का सीजन चला है और इस सीजन में सभी को ठंडा पीने का बहुत ही अपमन करता है और खासता और बच्चों को तो आज हम बच्चों का मन पसंद और यह मिलकशेक बनाना बताएंगी क्योंकि बच्चे औ और यह मिलकशेक बनाना बताएंगे और यह बच्चों को बहुत ही पसंद होता है इसे बच्चे बड़े सभी पिएंगे और इसको पसंद करेंगे और इसी गर्मी की सीजन में और भी आपको ड्रिंक बनाना बताएंगे तो आज हम बना रहे हैं और यह मिलकशेक चलिए बन शाट सातर ग्राम चीनी बहुत है जैसे आप मीठा पीना चाहें और हम हरसल का यह चौकलेट सिरफ लेंगे और हमने मिल्क लिया हुआ है यह यह फुल क्रीम दूद यह हमने दो कप दूद लिया हुआ है और इसको हमने गॉयल करके इसको ठंडा कर लिया है और थोड़ी सी कासा डाल देंगे और इसको हम थोड़ी दिर के लिए फ्रीज में रख देंगे जिससे अच्छे सी हमारा यह चौकलेट सिरफ सेट हो जाए है देखिए इस तरह अब इसको हम फ्रीज में रख देंगे और उसी तरह हम एक दूसरा ग्लास भी हम लेंगे और अब हम बिसकिट लेंगे और बिसकिट को हम निकाल दिए और हमने ग्लास को फ्रीज में तक रख दिया है सेट होने के लिए और यह बिसकिट बक्षों को बहुत ही पसंद होते हैं तो इन तारे बिसक्ट को हम निकाल लेंगे और इस तरह हम क्रीम वाला अलग रख लेंगे और यह प्लेन वाला इधार रख लेंगे इसी तरह सारे बिस्कुटों को यह हम दो ग्लास बना रहा है तो दो ग्लास के लिए 6-7 बिस्कुट बहुत है अब जो हमने प्लेन अले बिस्कुट लिए है इनको तो के हालका सा क्रस कर लेंगे अब चाहता है दूसद को और इस तरह हमने सारे बिस्कुट की दोड़ी आए अब इसको एक पॉयति की जाठ मी इसमें हम और इसको हम क्रस्ट कर लेंगे देखिए इस तरह हमने और यह विस्कुट का पौडर बना लिया है और बहुत जादे इसको महिनी भी निकी है हमने हलका सा दद्रा ही रखा है अब इसको अलग किनारे कर लेंगे और हम एक मिक्स अा जार लेंगे इसमें लें चीनी डाल देंगे चीनी मनें पताई जैसा आप मिठा प्रपिना चाहें और इसमें हम ठंडा डूठ डूठ डाल देंगे अमने स्टो कब तूड लिया है और दूर डालने के बाद इसमें और यो बिस्किट डाल देंगे और इसको हम मिक्स कर देंगे और अब इसमें हम थोड़ी बरब डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा सिरफ भी डाल देंगे ये चॉकलेट सिरफ हम थोड़ा करेंगे और इसको एक बार फिर हम मिक्स करेंगे और देखिए अब इसको निकाल देंगे और देखिए ग्लास भी अच्छे से हमने फ्रिज में रख दिया था और ये अच्छे से सेट हो गया देखिए अब इसमें हम जो हमने और यो बिस्कुट का चूरा किया था और इसको हम डाल देंगे कर बेर्चमच्छ और समय और इसमें उपर से हम और देखिए यह मारा बनके त्यार है और जब उसी प्रोसेस से इसको भी त्यार करेंगे हम झाल करेंगे करेंगे कालीा है त्यार करेंगे एक श Cleा क yarn और इसमें उपर से हम चौकलेट सिरॉप डाल देंगे और इसको चाहें तो आप थोड़ी दर के लिए फ्रेज में भी रख सकते हैं मगर यह इतना चुलिड हो चुका है आप इसको फड़ा फट इसको पीजिए और लीजिए बनकर त्यार है और यह मिलक्षे बच्चों का पस स्पीकर समय धन्यवाद